उत्तर प्रदेश के 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले कांग्रेस और सपा का गठबंधन होने की बात भी सामने आई है, जिसमें बताया जा रहा है कि 17 सीटों पर कांग्रेस लड़ेगी और बाकी की तिरसठ सीटों पर गठबंधन लड़ेगा। और शामली जनपद की kairana लोकसभा सीट की जो दावेदारी दी गई है, Iqra Hasan मेरे साथ मौजूद है, क्योंकि जिस परिवार में इस वक्त मैं बैठा हूँ ये पुराना राजनीतिक घराना है। पहले इनके पिताजी मुनव्वर हसन रहे, फिर माता जो हैं सांसद रही, भाई रहे, विधायक रहे, सांसद रहे। अब जिम्मेदारी Iqra Hasan पे आई है, तो पारिवारिक गठजोड़ रहा है। तो सबसे पहले तो मैडम आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं कि सपा की ओर से आपको नया उम्मीदवार kairana लोकसभा सीट पर चुना गया है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत शुक्रिया।
अच्छा, थोड़ा ये जानना चाहेंगे कि जैसे सबसे पहली बार आपको एक उम्मीदवार चुना गया है, एक जिम्मेदारी दी गई है, क्योंकि अब से पहले आप लगातार फील्ड में थी, लगातार आपने प्रयास किए, समस्याएं सुनी, वो जिम्मेदारी नहीं थी, अब जिम्मेदारी आपके ऊपर आई है, तो कैसा लग रहा है?
जी बिल्कुल, एक एक्साइटमेंट है और नर्वसनेस भी है, क्योंकि अब, अब मेरी जवाबदेही बनती है। अब तक गुडविल पे था सब मामला, मैं जहाँ चली जाऊँ वो मेरी गुडविल थी और जहाँ ना जा पाऊँ उसमें किसी को एतराज़ नहीं था, लेकिन अब एक ज़िम्मेदारी का एहसास हो रहा है, तो उस ज़िम्मेदारी को बखूबी निभाने की कोशिश करूँगी बिल्कुल।
हम्म।
और मैं तहे दिल से अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का धन्यवाद देना चाहती हूँ कि उन्होंने मुझ पर इतनी बड़ी ज़िम्मेदारी दी और मुझे इस लायक समझा, तो पार्टी का और उनका बहुत बहुत शुक्रिया।
थोड़ा सा ये भी बता दीजिए, परिवार में आपके पिताजी जो रहे वो किस पद पे रहे, माताजी जो आपके रहे वो किस पद पे रही, भैया आपके जो रहे वो किस पद पे रहे?
जी, हमारे परिवार का राजनीतिक सफ़र उन्नीस सौ चौरासी में शुरू हुआ था। मेरे जो दादा थे चौधरी अख्तर हसन, वो kairana से सांसद बने थे उन्नीस सौ चौरासी में कांग्रेस से। और उसके बाद फिर मेरे पिताजी ने यहाँ पर पहले एक आज़ाद चुनाव में उन्होंने हिस्सेदारी ली थी, जिसमें राजेश्वर बंसल जी लड़े थे। उनका पूरा दल बल से सहयोग मेरे पिताजी ने किया था, तो और उसमें उन्हें कामयाबी भी हासिल हुई थी। राजेश्वर बंसल जी 89 में शामली से विधायक बने थे। और उसके बाद फिर मेरे पिताजी इक्यानवे में kairana से विधायक बने, फिर वो तिरानवे में फिर से यहाँ से चुने गए विधायक बने, फिर वो छियानवे में kairana से लोकसभा सांसद बने, अट्ठानवे में वो राज्यसभा में पहुँचे, 2004 में 2003 में वो एमएलसी बने थे सहारनपुर मंडल की जो थी, और 2004 में फिर वो मुजफ्फरनगर लोकसभा से सांसद बने और सांसद रहते रहते 2008 में उनका देहांत हो गया था। उसके बाद मेरी जो माता जी हैं, वो जब इद्दत होती है हमारे यहाँ, इद्दत में 2009 में उन्होंने चुनाव लड़ा था और वो Kairana से सांसद चुनी गई थी।
हम्म हम्म।
उसके बाद मेरे भाई साहब का राजनीतिक सफ़र शुरू हुआ था 2012 से। गंगोह में पहला उन्होंने विधानसभा का चुनाव लड़ा था, आज़ाद उम्मीदवार थे वो, तो 2012 में वो वहाँ से लड़े। फिर 14 में उन्होंने लोकसभा का चुनाव Kairana से लड़ा था, जिसमें हमें असफलता मिली थी। उसके बाद 2014 में जो बाई इलेक्शन हुआ था, क्योंकि बाबू हुकम सिंह जी एमपी बन गए थे, तो उनकी सीट रिक्त हुई थी, उस पर मेरे भाई साहब Kairana से पहली बार विधायक चुने गए थे 2014 बाई इलेक्शन में।
जी जी। हम्म।
फिर 17 में वो दोबारा आम जो विधानसभा चुनाव है उसमें चुनाव लड़े और जीत हासिल हुई। फिर अट्ठारह में मेरी माताजी जो पहली बार गठबंधन का प्रयोग जो हुआ था वो Kairana पर हुआ था, जिसमें सभी पार्टियों ने, चारों पार्टी लोकदल, सपा, बसपा, कांग्रेस ने मेरी माताजी पर विश्वास जताते हुए उन्हें टिकट दिया था 2018 का बाई इलेक्शन, वो मेरी माताजी जीती थी Kairana सीट से। फिर 2019 में कांग्रेस अलग लड़ी थी, सपा, बसपा और लोकदल की प्रत्याशी मेरी माताजी थी, लेकिन उस दौरान हम नहीं जीत पाए। और फिर 2022 में मेरे भाई साहब Kairana से विधानसभा के चुनाव में बड़ी जीत उन्हें हासिल हुई और अब आज 2024 का चुनाव है, ये मेरा पहला बड़ा चुनाव है।
अच्छा, देखिए, बहुत खुशी की बात है कि आपको उम्मीदवार बनाया गया है, लेकिन जब आपके भाई काफ़ी मतों से जीते थे बाईस में, अब चौबीस का चुनाव है, तो अखिलेश जी द्वारा दोबारा से आपके भाई का नाम क्यों नहीं रखा गया?
क्योंकि वो पहले से विधायक हैं, फिर हमें एक बाई इलेक अगर ऊपर वाले को मंजूर होता तो एक बाई इलेक्शन फिर से लड़ना पड़ता, और वो और पहले से एक पद पर मौजूद हैं, उसकी ज़िम्मेदारी उनके सर पर है, तो इस वजह से उन्होंने मुझे ये ज़िम्मेदारी सौंपी है, जिसके लिए उनका तहे दिल से शुक्रिया है।
तो इस जिम्मेदारी को खैर आप बखूबी निभाएंगे, क्योंकि जो मैंने आपसे वार्तालाप किया उसमें आपको पॉलिटिक्स का पूरा पारिवारिक ज्ञान भी है। तो अब जो नए सिरे की मैं बात करूं, क्योंकि सत्रह सीटों पर कांग्रेस लड़ने जा रही है और तिरसठ सीटों पर गठबंधन, जिम्मेदारी आपके कंधों पर भी है। तो जैसा bjp सरकार रही है, मौजूदा में बहुत सारे केसेज आपके परिवार को झेलने पड़े हैं, तो क्या वो लोकसभा चुनाव में लगता है कि उनका कुछ असर पड़ेगा या फिर नहीं?
देखिए, सारे जो केसेस हैं, कोई भी इस तरह का केस नहीं है, सभी पॉलिटिकली मोटिवेटेड हैं, राजनीतिक द्वेष भावना के रूप से मेरे घर वालों पर लगाए गए हैं और उनका, उनकी सच्चाई, उनकी हकीकत सभी लोगों को मालूम है और इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, क्योंकि जिस तरह की, जिस तरह का हमारा परिवार है, यहाँ पर हम कोई नए नहीं हैं।
जी।
कई पीढ़ियों से यहाँ पर रह रहे हैं, लोगों के बीच में उनकी सेवा कर रहे हैं। तो सब लोग अच्छी तरीके से जानते हैं मेरी माता जी कैसी हैं, मेरे भाई कैसे हैं और किस तरह के आरोप झूठे भाजपा सरकार ने उन पर लगा रखे हैं सिर्फ दबाने के लिए। और ये हमारे साथ ही नहीं हो रहा है, ये आज़म खान साहब के साथ भी हो रहा है और इरफान सोलंकी जी हैं हमारी पार्टी के विधायक, उनके साथ भी हो रहा है। तो हर जगह भाजपा चाहती है जो विपक्ष है उसको ख़त्म करना, दबाना, डराना चाहती है, किसी को ईडी भेजकर, किसी पर वैसे मुकदमे लगाकर, तो किसी की आर्थिक तौर पर कमर तोड़कर। तो ये सभी पॉलिटिकली मोटेड केस, मोटिवेटेड केसेस हैं, इनसे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा।
हम्म। इकरा जी, आपको कभी आइडिया था कि जिस परिवार में आप हैं उसमें आपका भी नंबर एक उम्मीदवार दावेदारी के रूप में निकल के सामने आएगा?
नहीं, ऐसी मुझे कोई वो नहीं थी, उम्मीद नहीं थी कि मैं कभी सक्रिय रूप से राजनीति में आऊँगी। मुझे दिलचस्पी बचपन से रही है, मेरा जो पढ़ाई है उसका केंद्र भी हमेशा राजनीति के इर्द गिर्द ही रहा है, तो दिलचस्पी हमेशा से है क्योंकि परिवार में देखा हमने हमेशा, लेकिन सक्रिय रूप से इसको आगे ले जाने का कभी नहीं सोचा था।
हम्म।
लेकिन जिस तरह की परिस्थितियाँ बनती चली गई उसी तरह से मेरी दिलचस्पी बढ़ती चली गई और आज पूरे दिलो जान से मैं इस काम में हूँ और उम्मीद है कि इसमें सफलता हासिल हो।
आपने अभी बताया कि आप पढ़ाई लिखाई कर रही थी, आपका ये पारिवारिक चलो गठजोड़ रहा कि आपको यहाँ राजनीतिक दांव पेच सीखने को मिलते रहे, लेकिन पढ़ाई आपने बाहर से की, तो जब आप पढ़ाई बाहर से कर रही थी, कहाँ से आपने पढ़ाई की और क्या ड्रीम था आपका?
अ, मैंने अ, बचपन से मैं हॉस्टल में थी, तो मैं क्लास फर्स्ट से ट्वेल्थ तक दिल्ली में हॉस्टल में पढ़ी। फिर मैं अ, वहीं पे दिल्ली में मैंने लेडी श्री राम कॉलेज से हिस्ट्री ऑनर्स किया है। फिर फैकल्टी ऑफ लॉ डीयू से मैंने एलएलबी की है और फिर मैं मास्टर्स के लिए लंदन चली गई थी, इंटरनेशनल लॉ एंड पॉलिटिक्स में मैंने मास्टर्स की है। और मुझे आगे पीएचडी करनी थी और एकेडमिक्स में जाना था। ये मेरे कुछ अ, इत- मेरी मनोकामना तो ये थी और पीएचडी की आज भी है और मैं अभी ज़िंदगी है तो इंशाल्लाह उसे पूरा भी करूँगी।
हम्म।
तो पीएचडी करके आगे मुझे एकेडमिक्स में जाना था, लेकिन अ, उस मास्टर्स के बाद मुझे वापस आना पड़ा। मेरे घर पर मेरी माताजी पे, मेरे भाई पे केस कर दिए थे जो राजनीतिक रूप से किए गए थे, तो घर पर कोई नहीं था, चुनाव सर पर था। तो मैं जब वापस आई उन परिस्थितियों में मुझे वापस आना पड़ा था, लेकिन उसके बाद से लगातार लोगों के बीच में रहकर मैं सक्रिय हुई राजनीति में और मेरी खुद की भी रुचि इसमें बढ़ी और अब मैं इसको सक्रिय रूप से करना चाहती हूँ।
तो जो पीएचडी का सपना था, आप पढ़ाई को लेकर के जो आपकी स्टडी बीच में रह गई, क्या उसको भी आप पूरा करेंगे साथ साथ में?
पीएचडी के लिए कोई एज लिमिट नहीं होती है, तो अभी नहीं, लेकिन इन द फ्यूचर मुझे उम्मीद है कि मैं ज़रूर करना चाहूँगी।
देखिए, मैं आपको यहाँ एक बात और बता दूँ, बहुत अच्छी बात है इकरा जी के मुंह से निकल के सामने आई है।
सुना था कि मुस्लिम जो है वो, जैसा अभी श्री राम मंदिर का जिक्र चल रहा है, बहुत से लोगों ने उसका विरोध भी किया है, तो जो Iqra Hasan मेरे सामने बैठी है ये दिल्ली के श्री राम कॉलेज में पढ़ी है। ये एक बहुत बड़ी बात है। जो लोग मानते हैं कि मुस्लिम धर्म विरोधी है, ऐसा कुछ भी नहीं है। एक बड़ा सबक है, क्योंकि जो सामने बैठी है ये नई उम्मीदवार है और श्री राम कॉलेज में पढ़ी है, तो कहीं ना कहीं धर्म की जो राजनीति है वो नहीं होनी चाहिए। इकरा जी, जैसा आपके परिवार से राजनीतिक मुद्दा पुराना भी रहा है, अब लोगों के लिए आप एक आईना है, बिल्कुल न्यू आईना, तो ऐसे में आप अपनी प्रतिभा को कैसे लोगों के सामने रखेंगे ताकि आने वाले समय में जो, जो भी भविष्य होगा पॉलिटिकल वो आपका अच्छे से रहे? क्योंकि अभी आपने बताया कि उन्नीस सौ चौरासी में कांग्रेस के साथ आपके दादाजी की शुरुआत हुई थी, दादाजी के बाद अब पोती को 40 साल बाद जिम्मेदारी मिली है 2024 में, कैसे निभाएंगे?
देखिए, जो हमारे परिवार की परंपरा रही है, लोगों के बीच में उन धरती पर उनके जो अ, मुद्दे हैं, उनकी जो समस्याएं हैं, उसको हमेशा से मेरे परिवार ने भांपा है और उसमें सक्रिय भूमिका उसके निस्तारण में निभाई है।
हम्म।
तो वही मेरी भी कोशिश रहेगी कि मैं अपने पिताजी चौधरी मुनव्वर हसन साहब के पद चिन्हों पर चलकर सभी लोगों के वो इत, उन्हें काम करने का इतना शौक़ था कि वो थकते ही नहीं थे और हर वक्त मौजूद रहते थे। ज़्यादा से ज़्यादा काम करने की, जहाँ पर उनकी लोकसभा नहीं भी लगती थी वहाँ के लोगों के लिए भी वो हमेशा तत्पर तैयार रहते थे। तो मेरी भी यही कोशिश रहेगी कि ये जो ज़िम्मेदारी है ये बड़ी ज़िम्मेदारी है, इसमें ये सेवा करने का एक मौका ऐसा है जिसे मैं गंवाना नहीं चाहती। और जिस तरीके से मेरे वालिद साहब ने की है, अब तक मुझे प्यार और मान सम्मान गुडविल पे मिला है, लेकिन अब मैं चाहती हूँ कि मैं कुछ करके दिखाऊँ जिसके बिना पर मुझे ये प्यार और मान सम्मान मेरा बरकरार रहे।
ठीक है, एक आखिरी सवाल आपसे कि रालोद अध्यक्ष जयंत चौधरी जी की शुभ घाट bjp में जाने की बनी है, हालांकि अभी कोई औपचारिक घोषणा नहीं है, लेकिन अगर वो bjp में चले जाते हैं तो क्या लोकसभा चुनाव में इस kairana सीट पर कुछ फर्क पड़ेगा?
देखिए, अभी कोई औपचारिक घोषणा नहीं हुई तो इस बारे में कुछ भी हम कुछ नहीं कह सकते, लेकिन जिस तरीके का तालमेल आरएलडी के साथ हमने धरातल पर यहाँ पर बनाया है, यहाँ पर दंगों के बाद माहौल बिगड़ गया था, लेकिन उसकी वो जो खाई थी उसको भरने का काम किया। आज यहाँ पर जो आपस का भाईचारा है वो बहुत मजबूत है और अ, मुझे नहीं लगता है कि वो एकदम से बिखरेगा, उसका लाभ हमें भी मिलेगा। और मुझे लगता है कि जयंत जी भी कहीं ना कहीं अभी घोषणा नहीं हुई है, अगर हो, होनी होती तो हो चुकी होती, तो मुझे लगता है वो भी हमारे बीच में वापस आएंगे और इस लड़ाई को मजबूती से लड़ने का काम करेंगे।
अ, अभी अभी अखिलेश जी का और कांग्रेस का गठबंधन हुआ है, तो इस बारे में क्या कहेंगे?
जी, गठबंधन पहले से ही है। हम हमें तो जो ये तो देखिए, जब आपस में जो बातचीत होती है उसमें मीडिया तूल दे देती है, वरना गठबंधन था, है और रहेगा।
सीट शेयरिंग का मामला चल रहा था वो निखर के सामने आ गया,
और बस जो तय होनी थी बातें सीट्स को लेकर थी, अब मेरे हिसाब से वो भी क्लियर हो गई हैं।
क्लियर हो।
तो गठबंधन में कोई तोड़फोड़ नहीं थी इस तरीके से, गठबंधन मजबूत है और मजबूती से ही चुनाव लड़ेंगे हम।
धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। देखिए, इस वक्त मैंने Kairana लोकसभा सीट से सपा उम्मीदवार Iqra Hasan से बात की है और उन्होंने साफ तौर पे ये कहा है कि जो भी समाज के मुद्दे होंगे उनको ये लगातार उठाती रहेंगी, क्योंकि राजनीतिक घराना पुराना रहा है और कहीं ना कहीं जो दादा परदादा और माता पिता रहे हैं उनकी जो राजनीतिक है, उनकी जो छवि राजनीति में रही है, उनको भी निखारने का काम किया जाएगा। शामली से अपने सहयोगी सालिम के साथ अमित शर्मा, News24.
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News 24.